देश बर में तूफान मचा रहा सिटियंशिप अमेंडमेंट बिल यानि नागरिक्ता संशोधन विधेयाग लोगसभा की परिक्षा पास कर चुका है और अब उसे राजेसभा में पेश होना है राजेसभा में पास होते ही ये बिल देश का कानून बन जाएगा लोगसभा में सरकार के पक्ष में 311 वोट डले थे और सरकार के विरोध में सिर्फ 80 यानि भारी मार्जिन से सरकार ने वहाँ ये बिल पास करवाया था लेकिन राजेसभा का गड़ित क्या कहता है आईए ज़रा देखते हैं राजेसभा का फिलहाल टोटल स्ट्रेंथ है 240, 247 फिलहाल राजेसभा में है 5 सीटे खाली है ऐसी सूरत में जो मैजिक फिगर है वो बनता है 121 यानि NDA सरकार के पक्ष में अगर 121 वोट डल जाते हैं तो सरकार इस बिल को पास करवाने में काम्याब हो जाएगी आइए जरा देखते हैं हम party wise segregation करके देखते हैं कि सरकार के पास आसादी से कितने वोट हैं और समी करण क्या शक्ल लेते हैं सबसे पहले बीजेपी अगर हम NDA की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले बात बीजेपी बीजेपी के पास है राज्यस्वा में 83 MPs अगर उसके साथ हम AI ADMK और हम JDU जैसे जो उसके सहयोगी दल हैं उन्हें जोड दें तो यह 11 और 6 के JDU के सांसत हैं इसके अलावा छोटी पार्टी जैसे अकाली दल या पिर और बाकी पार्टियों के भी आठ सांसत NDA के पक्ष में सीधा सीधा वोट डालते हुए दिखते हैं तो यह खुल मिलाकर यह जो इसके यह फिगर हो जाता है 108 108 सांसत यह हो जाते हैं लेकिन कुछ पार्टियां है जो NDA के साथ सीधे शामील नहीं है NDA में लेकिन वो गाय बकाय सरकार को वो एपक्ष में वोट करती नहीं है जैसे कि BJD, BJD के साथ सांसत राज्य सवा में है और लोग सवा में भी BJD ने सरकार के पक्ष में वोट किया खा जगन मोन रेड़ी की YSRCP इसके भी दो सांसत राज्य सवा में है अगर इन 9 सांसतों को हम मिला लेते हैं तो ये टोटल फिगर हो जाता है 117 है यानि सरकार फिलहाल 4 वोट दूर दिख रही है बहुमत के आकड़े से लेकिन यहां राज्य सवा में खेल शुरू होता है नोमीनेटिड सांसतों का राज्य सवा में नोमीनेटिड सांसत है 12 जिन में से 8 जो है वो सीधे सीधे BJP के पक्ष में है यह 8 सांसत अगर सरकार के पक्ष में वोट दे देते हैं तो 117 है प्लस 8 सरकार आसानी से 121 के मैजिक फिगर को पार कर जाएगी अभी यहाँ पर हम शिव सेना की बात नहीं कर रहे हैं शिव सेना ने लोग सभा में इस बिल के पक्ष में वोट दिया था लेकिन अब शिव सेना प्रमुक और महराश्च के मुख्यमंत्री उद्धर ठाकरे ने कुछ शर्ते रखी है राज्य सभा में वोट देने को लेकर शिव सेना की तीन सांसद है अगर अहम उन्हें सरकार के पक्ष में ना भी माने तो भी सरकार को कोई फरक नहीं पड़ता और अगर आखरी लम्हों में ये सरकार के साथ आ जाते हैं तो सरकार को 128 वोट मिल जाएंगे और चाहिए 121 यानि आसानी से वो ये बहुमत का कर लेगी लेकिन राज्यसवा में अलगलग से रार्यों क्यों होते हैं कई सर्गारों की कई पर्ट्यों की अपनी वोट depression की राज नीती होती है जिसके चलते वो कई आखरी मोवमेंट्स पे आखरी लंभों में अपने इरादे बदलते हैं नितिश कुमार की पार्टी जेडी यू की बात करते हैं जैसा हमने बताया कि जेडी यू के छे सांसद राजेसवा में हैं इसके अलावा ए आई डी एम के के ग्यारा सांसद हैं यानि कि कुल मिलाकर हो जाते हैं 17 अगर अपनी जो रीजनल पॉलिटिक्स है उसके चलते ये पार्टियां वॉक आउट भी करती हैं तो राजेसवा में 240 में से इन 17 सांसदों के वॉक आउट के बाद जो मैजिक फिगर है वो हो जाएगा 112 यानि सरकार अगर 112 वोट ले लेती है जेडी और ए आई DMK के वॉक आउट के बाद तो भी वो ये बिल पास करवाने में काम्याब हो जाएगी आई अब बात करते हैं कि UPA यानि कि Congress की अगवाई वाला जो गटबंदन है उसके पक्ष में आकड़े क्या कहते हैं तो यहां हम UPA की बात करते हैं UPA के साथ जो दल हैं उनमें Congress के जो है वो लगबग कुल मिलाकर 46 सांसद है और उसके साथ हम DMK जैसी दूसरी पार्टियों को मिला देते हैं तो कुल मिलाकर यह 16 और सांसद है और टोटल इनकी संख्या हो जाती है 62 अब कुछ non-UPA दलों की बात करते हैं जो सरकार के पक्ष म वोट नहीं देंगे non-UPA जैसे TMC, ममताब एनरजी, समाधवादी पार्टी या तो वोक आउट करेंगी या सरकार के पक्ष में वोट नहीं देंगे non-UPA का तोटल फिगर है 43 यानि अगर इन दोनों को जोड भी दिया जाए तो सरकार के खिलाफ वोट बनते हैं ideal situation में 105 यान कुल मिलाकर इस बिल का कितना भी विरोध होता रहे नौर्थीस से लेकर देश के तमाम हिस्सों में लोग इसे मुसलमानों के खिलाफ बताते रहें हमारे समविधान पर चोट बताते रहें लेकिन राज्यसवा का गणित साफ कह रहा है कि सरकार ये बिल citizenship amendment बिल आसानी से पा देश का कानून बन जाएगा